नमस्कार दोस्तों, welcome to Kadak study G K tricks. इस वीडियो में हम अटेम्प्ट करने वाले हैं टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन current affair 2021 के सारे कुछ mcq हैं। तो दोस्तों, और ये सेट है कौन सा, नाइन है। ओके, नाइन सेट है। इससे पहले हमने आठ सेट्स कवर कर चुके हैं दोस्तों, वो आप वीडियो देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट होते हैं, फटाफट से आठ दस मिनट में कवर हो जाते हैं दोस्तों, और आप अपनी रिवीजन को परख सकते हैं, जान सकते हैं क्या हमारी जो कि करंट अफेयर की तैयारी क्या सच में कंप्लीट है या नहीं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। फटाफट से हम डेली आपको एक सेट देते हैं जो कि बीस क्वेश्चन होते हैं दोस्तों। ओके, अब देखिए नंबर एक पर है दोस्तों, क्वेश्चन है बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। सीआरपीएफ शौर्य दिवस किस दिन मनाया जाता है, जो कि हमारा कल का क्वेश्चन था, हम आप लोगों से पूछे तो जो कि आप कमेंट करके बताए थे, जो कि सही उत्तर बिल्कुल था नाइन अप्रैल, ऑप्शन सी सही था। ठीक है, जो कि आप में से बहुत सारे लोगों ने इसे कमेंट भी किया था, जो कि सीआरपीएफ शौर्य दिवस किस दिन मनाया जाता है, नाइन अप्रैल को। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, केंद्र सरकार, ठीक है, केंद्र ने किस राज्य के लिए 670 करोड़ रुपए की 14 सड़क परियोजना को मंजूरी दी है? महत्वपूर्ण है तो दोस्तों, केंद्र सरकार ने कौन से राज्य के लिए 670 करोड़ रुपए की 14 सड़कों के लिए परि, परियोजना या फिर सड़कों के लिए मंजूरी दी है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है कौन सा है, बिल्कुल से सही आंसर है ऑप्शन ए झारखंड। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की विकास दर का अनुपा, अनुमान बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो सकता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की विकास दर का अनुमान बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो कौन सा प्रतिशत दोस्तों सही बिल्कुल से परफेक्ट है, तो ऑप्शन डी 12.5 परसेंट। ओके, ये अनुमान बढ़ाकर कर दिया है 12.5 परसेंट। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, आईपीएल में मुंबई इंडियंस एवं चेन्नई सुपर किंग्स के बाद कौन सी टीम सौवीं जीत दर्ज करने वाली तीसरी टीम बन गई है? तो इसका सही आंसर क्या है दोस्तों, तो option C Kolkata Knight Riders. Okay, ये दोस्तों तीसरी टीम बन गई जो कि सौवीं जीत दर्ज करने वाली है सुपर किंग्स के बाद। ओके, देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, आईपीएल मुंबई इंडियंस एवं चेन्नई सुपर किंग्स के बाद पहले में आईपीएल मुंबई और सेकंड में चेन्नई सुपर किंग्स, और इसके बाद तीसरी कौन सी टीम बन गई जो कि सौवीं जीत दर्ज करने वाली है? तो दोस्तों ये कोलकाता नाइट राइडर्स है। ठीक है, अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या फाइव में है, अप्रैल 2021 में केंद्र सरकार ने कोरोना के उपचार में इस्तेमाल होने, दोस्तों यहाँ पर होने है, ठीक है, सॉरी, इस्तेमाल होने वाली किस दवा के निर्यात पर रोक लगा दी है? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या होना चाहिए? अप्रैल 2021 में केंद्र सरकार ने कोरोना के उपचार में इस्तेमाल होने वो वह ऐसी दवा है जो कि कोरोना के उपचार में इस्तेमाल होती है और उसके निर्यात में सरकार ने रोक लगा दी है। तो इसका सही आंसर दोस्तों है ऑप्शन बी रेमडेसिविर। ओके, ये सही आंसर है दोस्तों, क्वेश्चन बन सकते हैं इस तरह के, तो आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, किस भारतीय अभिनेता को पर्यावरण संरक्षण के लिए गोल गोल्ड ग्लोब ओनर्स फाउंडेशन से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या है, I think आपको पता भी होगा, जो कि आपने गोल्ड ग्लोब ओनर फाउंडेशन से सम्मानित करने को अक्षय कुमार जी को कहा। ऑप्शन डी ये सही आंसर है, अक्षय कुमार जी को दिया जाएगा। ठीक है, क्या है ये भारतीय अभिनेता को दिया गया पर्यावरण संरक्षण के लिए gold globe owners foundation. Okay, ये अवार्ड दिया गया है दोस्तों। अब देखिए अगला दोस्तों क्या है, किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के प्रसार को रोकने के लिए 14 दिनों का मास्क अभियान चलाया है? तो इसको आप तो पता होगा क्योंकि दोस्तों हमने इसमें बताया था आपको ट्रिक से जितने भी अभियान हैं तो हमने बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको सारे अभियान कंप्लीट करा दिया दोस्तों। जैसे मास्क होता है ना, तो मास्क क्या होता है, इसको हम ओढ़ते हैं, ठीक है, हमारा मुंह ढक जाता है, इस तरह याद किया था, तो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा, उड़ीसा। ओके, तो सात का क्या हो जाएगा दोस्तों, उड़ीसा। ओके, अब देखिए दोस्तों यहाँ पर शायद क्या कुछ छूट गया है क्या छह नंबर में, हाँ छह नंबर दोस्तों यहाँ पर सही है, अक्षय कुमार। ओके, तो <clears throat> अगला दोस्तों क्वेश्चन क्या है देखिए, आठ में है, ठीक है, आठ में है, अठारहवें एशियाई खेलों में सौवीं और दो सौवीं मीटर में रजत पदक जीतने वाली भारत की महिला धावक दूती चंद को किस राज्य सरकार द्वारा राज्य के वीरानी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों कौन सा किया जाएगा, कौन सा सम्मान से और किसको दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है। दूती चंद या फिर वीरानी पुरस्कार किस राज्य ने दिया दोस्तों, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो दोस्तों यहाँ से आपको सारे कुछ देना हो तो, तो सही आंसर क्या है, ऑप्शन सी छत्तीसगढ़। ओके, तो आप क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए। ओके, तो अठारहवें एशियाई खेलों में सौवीं और दो सौ मीटर में रजत पदक जीतने वाली महिला कौन है, धावक जो कि हैं दूती चंद है, ठीक है। और इनको कौन सा राज्य सरकार द्वारा वीरानी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा, तो भाई छत्तीसगढ़ सही आंसर है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या दोस्तों, मानव अंतरिक्ष उड़ान में उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है, यानी दोस्तों international day of human space flight. तो इसका दोस्तों सोच समझ कर आंसर दीजिएगा, महत्वपूर्ण है। तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो सकता है, ठीक है, तो इसका सही आंसर दोस्तों है, तो आपको तो पता ही होगा, तो इसका सही आंसर है 12 अप्रैल। ठीक है, 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, जो कि बोलते हैं international day of human space flight. Okay, 12 अप्रैल को। अब देखिए 10 में क्या है, किस भारतीय को वर्ष 2021 को व्हिटली अवार्ड यानी ग्रीन ऑस्कर जिसे कहा जाता है उससे नवाजा जाएगा, दिया जाएगा। दोस्तों कौन है वो? तो वो है दोस्तों ऑप्शन बताइए कौन है, तो इसका सही आंसर है वाई नुक्लू फोम, यानी ऑप्शन ए वाई नुक्लू फोम। ये दोस्तों उनको भारतीय को जो 2021 का व्हिटली अवार्ड है या फिर ग्रीन ऑस्कर इनको दिया जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला दोस्तों क्वेश्चन क्या, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस रिटायर्ड जस्टिस को उप लोकायुक्त नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो कौन है दोस्तों इसका सही answer? Option B Surendra Kumar Yadav. Okay, देखिए दोस्तों हम डिटेल में नहीं यहाँ क्वेश्चन सॉल्व करते आपको बताते, तो आपको दोस्तों केवल टेस्ट के तरीके सॉल्व करना है, बहुत ही मजा आएगा दोस्तों। अगर सच में ये क्वेश्चन पसंद आ रहे हो तो आप एक लाइक कर दीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए आईपीएल इतिहास में 350 छक्के लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? महत्वपूर्ण है दोस्तों, तो इसका सही आंसर आज थिंक पता भी होगा, क्रिस, क्रिस गेल। ओके, तो ये दोस्तों आईपीएल इतिहास में 350 छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाए हैं कौन? Chris Gayle. Okay, अब देखिए अगला दोस्तों क्वेश्चन क्या है, रूसी वैक्सीन जो कि स्पुतनिक वी है को मंजूरी देने वाला 60वां देश कौन बन चुका है? तो इसका सही आंसर ये क्वेश्चन बना भी था जो कि भारत है। ठीक है, भारत है, ये 60वां देश बन चुका है रूस की वैक्सीन स्पुतनिक वी को। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन 14 में क्या है, देश के अगले मुख्य चुनाव, चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया जाएगा? देश के अगले मुख्य चुनाव आयुक्त किसे नियुक्त किया जाएगा, कौन है दोस्तों? फिर तो सुनील सुशील चंद्रा जी हैं। ठीक है, जो कि वर्तमान में कौन है? सुशील चंद्रा है। ठीक है, अब देखिए अगला दोस्तों क्या है, आ, केंद्र सरकार ने नागालैंड में नागा समूह के साथ हुए संघर्ष विराम समझौते को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है? तो इसका सही आंसर दोस्तों है एक वर्ष। एक वर्ष कहाँ है? ऑप्शन सी, एक वर्ष। ठीक है, केंद्र सरकार ने नागालैंड में जो नागा समूह है उनके साथ हुए संघर्ष को विराम समझौते को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया? एक वर्ष के लिए। ठीक है, अब अगला दोस्तों क्या है, 16 महीने है, अमेरिका ने अपनी पूर्ववर्ती नीति, ठीक है, पूर्ववर्ती नीति में बदलाव करते हुए फिलिस्तीन के लिए कितने मिलियन डॉलर से संबंधित योजना को बहाली दी है या फिर घोषणा किया है? तो दोस्तों कौन सा सही आंसर है? देखिए अमेरिका ने अपनी पूर्ववर्ती नीति में बदलाव करते हुए फिलिस्तीन के लिए कितने मिलियन डॉलर से संबंधित योजना के बहाली की घोषणा की है। दोस्तों सही आंसर क्या है? ऑप्शन बी, 235 मिलियन डॉलर यानी कि 235 मिलियन डॉलर की मंजूरी दी है, ठीक है। अब देखिए अगला क्या है, किस केंद्र शासित प्रदेश को क्षय रोग से मुक्त घोषित किया गया है? तो महत्वपूर्ण दोस्तों, तो पता ही होगा आपको, लक्षद्वीप है, जो कि क्वेश्चन बन भी चुका है। लक्षद्वीप है, किस केंद्र सरकार प्रदेश को क्षय रोग से मुक्त घोषित किया गया है दोस्तों? लक्षद्वीप है, ठीक है। ओ माय गॉड, कहाँ पहुंच गया। तो देखिए अगला दोस्तों क्या क्वेश्चन है, अठारह में दोस्तों क्या है, देखिए भारतीय हॉकी और देश की सेना में महत्वपूर्ण योगदान देने, देते हुए या फिर देने वाले किस खिलाड़ी का निधन हो गया दोस्तों? खिलाड़ी भी दे और सेना में योगदान भी दिया दोस्तों, वो कौन है? बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। अट्ठारह का सही आंसर है option C Balbir Singh junior. Okay, ये दोस्तों एक हॉकी खिलाड़ी भी हैं और वो सेना में महत्वपूर्ण योगदान भी दिया, जो कि इनका निधन हो चुका है, ठीक है। अब देखिए अगला दोस्तों क्वेश्चन क्या है दोस्तों, यहाँ थोड़ा सा हैंग करने लगता है ना, तो थोड़ा सिस्टम, ओ माय गॉड, ठीक है। 19 का क्या है, national council of applied economics research यानी कि एन सी ए ई आर की महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो इसका सही आंसर दोस्तों क्या है, national council of employed economics research की जो कि महिला निदेशक हैं वो कौन है दोस्तों? महत्वपूर्ण है तो आपको पता होना चाहिए, जो कि ऑप्शन ए है बिल्कुल सही, पूनम गुप्ता। ओके, अब देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पे स्क्रॉल भी नहीं हो रहा है, इतना हैंग कर रहा है ओ। तो दोस्तों आ, क्या है, भारत ने किस देश को 100 करोड़ रुपए का गश्ती पोत जो कि है वो पी एस जोरोस्टर जो कि है नाम है, ये किसको उपहार के रूप में दे दिया है दोस्तों? महत्वपूर्ण है, जो कि भारत का 100 करोड़ का एक गश्ती पोत था जिसका नाम पी एस जोरोस्टर है, वो उपहार में ही दे दिया है दोस्तों। और कौन से देश को दिया भारत ने? भाई ऑप्शन डी सेशल्स को दिया है, ठीक है जी। अब देखिए जो कि आपके लिए क्वेश्चन मिलता है दोस्तों, तो आप प्लीज कमेंट करके बताइएगा, और हाँ फीडबैक आप जरूर दीजिएगा, क्या आपको ये क्वेश्चन पसंद आते हैं या नहीं दोस्तों, मजा आती है नहीं सॉल्व करने में। देखिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा से हैंग कर रहा है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये है आपके लिए क्वेश्चन, श्रीलंका सरकार ने आई एस सहित कितने कट्टरपंथियों इस्लामी संगठनों पर प्रतिबंध लगा दिया है दोस्तों? 15, 20, 22, 11। दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो आप कमेंट करना ना भूलें सही इसका आंसर, और हम इसको अगली क्लास में डिस्कशन करेंगे, ठीक है, वहां पर आपको सही उत्तर इसका बताएंगे। तो दोस्तों आपको अगर पसंद आया हो तो जरूर सपोर्ट करिएगा, और मिलते हैं इसी तरह के नॉलेजफुल वीडियो के साथ अगले वीडियो में। जो भी अगर शिकायत हो तो आप यहाँ से कमेंट कर सकते हैं, आपका फॉन्ट या फिर इसका जो कि कलर है क्या आपको पसंद नहीं आता, ठीक है, या फिर क्वेश्चन पसंद नहीं आते, जो भी त्रुटि हो आप यहाँ दोस्तों आप प्लीज़ कमेंट करिएगा, ठीक है। और मिलते हैं इसी तरह के कुछ नॉलेजफुल सेशन के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।